जय हिंद दोस्तों। आजकल ज़्यादातर युवाओं का हाल ये है, मैं अभी तक बेरोजगार हूँ, लोग क्या सोच रहा होगा, मैंने बहुत सारे काम स्टार्ट किए, फेल्योर हो गया, लोग क्या सोच रहा होगा। ये सोच सोच के सोच सोच के वो अपनी आधी ज़िंदगी को ख़त्म कर लेते हैं। वो दूसरों के दिमाग पढ़ते रहते हैं कि कौन क्या सोच रहा होगा। भाई साहब आपको बता दूं कि आपने कभी ये सोचा है कि आपके माँ बाप क्या सोच रहे होंगे, आपके भाई क्या सोच रहे होंगे, आपकी बहन क्या सोच रही होंगी, आपके आप पर जो उम्मीद लगा रखा है आपका परिवार वो क्या सोच रहा होगा, जो माँ बाप आपको पढ़ाया लिखाया, आपसे जो उम्मीद रहा उसको क्या उम्मीद रख रखे है, वो आपके बारे में क्या सोच रहा होगा कि मेरा बेटा पढ़ा लिखा है, कुछ करेगा जीवन में, तरक्की करेगा, अच्छे जगह सेटल हो जाएगा, अच्छा जॉब करेगा या फिर कहीं कोई बिजनेस करेगा, अच्छा अर्निंग करेगा, मुझे अच्छी ज़िंदगी देगा। ये कभी आप नहीं सोचते हैं कि घर के लोग क्या सोच रहे हैं, आपके परिवार के लोग क्या सोच रहे हैं। आप अक्सर, ज़्यादातर युवाओं की बात बोल रहा हूँ, अक्सर वो दूसरों को पढ़ने की कोशिश करते हैं। जब घर से निकलते हैं, बहुत सारे लोगों का मायने ऐसा हो जाता है दिमाग में, जो घर से निकलते हैं तो उन्हें लगता है अरे कोई मुझे देख रहा है, पता नहीं मेरे बारे में क्या सोच रहा है, वो ऐसे ही पढ़ते रहते हैं दूसरे को दिमाग, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आप क्या कर रहे हैं, करने वाले हैं, आगे क्या करेंगे, आपने कितनी तरक्की कर ली है या फिर आप कितने बार फेलियर हुए हैं, आप क्या प्रयास कर रहे हैं, किसी को घंटा किसी प्रकार का कोई फर्क नहीं पड़ता है। फर्क सिर्फ पड़ता है आपके परिवार वालों को, दूसरों को कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा तो ये टकटकी लगाए रहता है कि आप जो स्टार्ट किए हो, आप जो काम करने जा रहे हो, आपने जो जॉब पकड़ा है, आपने जो काम पकड़ा है, आपने जो स्टार्टअप किया है, आप जो छोटा व्यवसाय से स्टार्ट किए हो, आप पढ़ लिख के कोई कुछ करने जा रहे हो, कब आप फेल हो गए, कब आप जलील हो गए, कब आपका नुकसान होगा, कब आप तरक्की नहीं करेंगे, तो वो, वो इंतजार में ये रहता है। उसको इसमें खुशी होती है, उसको इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं, करने वाले हो। तो ये टकटकी लगाए रहता है, ये सुनने को बेताब रहता है कि आप कहाँ फेल हुए हैं, कहाँ पिछड़े हैं, कहाँ बर्बाद हुए हैं, ये सुनने के लिए तैयार रहता है। तो जो इंसान आपका फेल्योर का इंतजार करता रहता है, चाहे वो आपका पड़ोसी है, समाज हो, आपके रिश्तेदार हो, आपके दोस्त हो, कोई भी हो सकता है, इसमें तो कुछ अच्छे भी हो सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों के, इन लोगों में से ज़्यादातर लोग यही इंतजार करते हैं। फिर उसके बारे में क्या सोचना, मेहनत करते रहो, अपने काम पे फोकस रखो, अपने एम पे फोकस रखो। आप जिंदगी में कभी ये सोचो ही मत कि कौन क्या सोच रहा है। ये सोचते सोचते आपका उम्र अगर 20 वर्ष के है, 25 वर्ष के है, तो कब 30 हो जाएगा, 35 हो जाएगा, 40 हो जाएगा, 45 हो जाएगा, 50 हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। और एक दिन स्वर्गवास होने के बाद लोग यही कहेंगे कि फलाने का निधन हो गया। निधन क्यों कहा जाता है? क्योंकि बिना धन का इंसान ऊपर जाता है, इसलिए निधन कहा जाता है। चाहे आपने कुछ जीवन में उखाड़ा हो अथवा नहीं उखाड़ा हो। कुछ लोगों के हमेशा दिमाग में ये चलता रहता है कि अरे मेरी उम्र तो अभी 20 साल ही है, 25 साल ही है, 30 साल ही है, अरे 10 साल में कुछ कर लेंगे, 15 साल में कुछ कर लेंगे, 20 साल में कुछ कर लेंगे, 25 साल में कुछ कर लेंगे, ऐसा एम लेकर रखते हैं। देखिए ये जिंदगी जो है ये एज का कैलकुलेशन लेकर आपको चलना पड़ेगा। ये जो इंसान समझ नहीं पाता है वो निहत्थे ही रह जाता है और ऐसे ही इस दुनिया से चला जाता है। न अपने लिए कुछ कर पाता है, न अपने परिवार के लिए कुछ कर पाता है और न ही आने वाले पीढ़ी के लिए कुछ छोड़ के जाता है। देखिए, मैंने जो लाइफ का कैलकुलेट बताया, जीवन का कैलकुलेशन बताया, वो करना वो बहुत जरूरी होता है। जैसे मैंने आपको बता दिया कि आप 25 वर्ष के इंसान हो तो आप ये सोच लो कि मेरी जिंदगी में अब मात्र और मात्र 25 वर्ष ही बचा हुआ है, इसी के अंदर में मुझे कुछ करना है। अगर 25 वर्ष बचा हुआ है तो 10 साल अपनी लाइफ जीने के लिए भी चाहिए, मतलब कि 15 साल और बचा हुआ है। 40 साल के उम्र से पहले मुझे कुछ अचीव करना है और 40 साल के उम्र तक अचीव करना है। आपकी उम्र 25 वर्ष है, मतलब आपके पास मात्र 15 वर्ष बचा हुआ है और 15 वर्ष में तरक्की करने के लिए आपको इस 25 वर्ष से ही मेहनत करना पड़ेगा, अभी से ही स्टार्टअप करना पड़ेगा। आपको किसी की कोई चिंता नहीं करनी पड़ेगी, किसी का कोई परवाह नहीं करना पड़ेगा और आपको तो ये सोचना ही नहीं है कि कौन क्या मेरे बारे में सोच रहा है, क्योंकि वो जो सोचना है वो सोचते रह जाएंगे और आप उसके बारे में सोचते रह जाएंगे तो आप भी उसी कैटेगरी में रह जाएंगे। कल होके आप भी दूसरे के बारे में सिर्फ सोचेंगे और उसी बेकामिल, बेरोजगार और नालायक लोगों की कैटेगरी में आप भी आ जाएंगे। तो जीवन का कैलकुलेशन बहुत जरूरी है। बहुत सारे लोगों को मैंने ये भी देखा है कि उम्र 30 हो गया, 40 हो गया, 35 हो गया, आज भी ये सोचता है यार कर लेंगे, 5 साल में कुछ कर लेंगे, 10 साल में कुछ कर लेंगे, कुछ स्टार्टअप करना चाहते ही नहीं। वो हमेशा सोचते हैं कर लेंगे, अभी बहुत बचा हुआ है, कुछ नहीं बचा हुआ है। कब 35 से 40, 40 से 50 हो जाता है, उम्र का पता नहीं चलता है। आपको बता दूं, एवरेज आयु अभी के समय में लोग कहते हैं कि 60 वर्ष, 70 वर्ष, 80 वर्ष लोग जीते हैं, वो जीने की आयु। मरने वाले तो हो सकता है 25 वर्ष में हार्ट अटैक से मर जाते हैं, कोई बीमारी से मर जाते हैं, एक्सीडेंट से मर जाते हैं, लेकिन एवरेज आयु अभी का बता दो मात्र और मात्र 50 है, जिसमें अच्छी जिंदगी आप जी सकते हैं। 50 से पहले जो धन आपने अर्जित किया, जो संपत्ति आपने अर्जित किया, जो पैसे आपने कमाए, इसी के अंदर में आप जी सकते हैं, उसका उपयोग कर सकते हैं अच्छे से। बाकी तो काटना होता है, उसके आगे आप जी रहे हैं तो समझिए जिंदगी को काट रहे हैं, मौत का इंतजार कर रहे हैं कि 10 साल, 15 साल, 20 साल के बाद मुझे चले जाना है। तो आपको इसी के अंदर में कुछ करना है ताकि बाकी जीवन जो बचा हुआ है उसमें अच्छी जिंदगी जी सके, आप अपने आने वाले पीढ़ी के लिए, बच्चों के लिए कुछ छोड़ सके, या फिर कुछ ऐसा आपका अचीवमेंट हो कि आपके बच्चे याद करें, आपके पीढ़ी याद करे। अगर इंसान अपने एज का कैलकुलेशन लेकर कुछ करे तो तरक्की भी करेगा, कुछ कर भी जाएगा और आलस, आलस, आलस जो बोलते हैं, आलस उसके अंदर कभी नहीं आएगा। उसको पता, पता चलेगा, उसको लगेगा कि अरे कुछ दिन तो ही बचा हुआ है मेरी ज़िंदगी में, कुछ साल ही बचा हुआ है, इसी में मुझे कुछ करना है। ये कभी नहीं टालेगा कि यार कर लेंगे, 5 साल बाद कर लेंगे, 10 साल बाद करेंगे, अभी करेंगे तो लोग क्या सोचेगा, ये करेंगे तो क्या सोचेगा। पहली बात आपको बता दूं, आप कोई भी काम करने जा रहे हैं या कर रहे हैं, वो आपका आखिरी काम नहीं होता है। बहुत सारे लोग पढ़ लिख लेते हैं, जैसे कि ग्रेजुएशन कर लिया, उससे आगे की पढ़ाई कर लिया, कोई टेक्निकल नॉलेज ले लिया, अगर कुछ नहीं होता है, बेरोजगार रहते हैं, कोई छोटा काम मिलता है तो करना नहीं चाहते। वो ये सोचते हैं कि ये काम करेंगे तो लोग क्या कहेगा, ये काम में मैं हाथ लगाऊंगा तो लोग क्या कहेगा, ये सामान बेचूंगा तो लोग क्या कहेगा, ये छोटी नौकरी करूंगा तो लोग क्या कहेगा, 10 12 15 हज़ार की जॉब करूंगा तो लोग क्या कहेगा।
आपको बता दूं कि वो आपका आखिरी नहीं होता है, वो स्टार्टअप होता है। जितने भी बड़े बड़े अरबों खरबों में बिजनेसमैन खेल रहे हैं, मैं नाम किसी का नहीं लूंगा, आप जानते ही हैं, जितने भी अरबों खरबों में लोग खेल रहे हैं, चाहे वो बिजनेसमैन हो, चाहे किसी भी प्रकार के किसी सेक्टर में लोग हो, उसका आप स्टार्टअप देखेंगे तो वहीं से स्टार्ट हुआ है जहां से आप स्टार्ट करोगे। मतलब कि वो बेरोजगारी से ही सबका स्टार्ट होता है और जीरो से ही स्टार्ट होता है। दो हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार कमा के फिर कमाते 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 वो करोड़ों में अरबों में जाते हैं। ये नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता, रातों रात कमाने का कोई शॉर्टकट नहीं है, कोई भी शॉर्टकट नहीं है रातों रात कमाने का। आजकल के जो दौर में चल रहा है कि लोग ऑनलाइन कोशिश करते हैं कि रातों रात अमीर बन जाए। कोई गेम खेल के अमीर बनना चाहता है, कोई आपको बता दूं शेयर मार्केट में पैसा लगा के अमीर बनना चाहता है, कोई सट्टा खेल के अमीर बनना चाहता है, कोई गलत काम में घुस के अमीर बनना चाहता है, कोई ऐसा काम कर लेता है जिसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर देता है कि रातों रात अमीर बनेंगे और रातों रात बर्बाद हो जाता है। लॉन्ग टर्म रास्ता है, मैंने बताया जो समय है उसका उपयोग करिए, चाहे दस साल लगे पंद्रह साल लगे, आप इस एज का कैलकुलेशन लेके आप कीजिएगा तो हर चीज़ में सक्सेस है। चाहे आप शेयर मार्केट में पैसा लगा रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लगाइए, आपको यकीन दिलाता हूं कि आप अमीर बन के रहेंगे। चाहे आप कोई भी बिजनेस कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म के सोच के कीजिए कि आज मैंने स्टार्ट किया है, ये मैं दस साल में पाँच साल में इसको डेवलप हो ही के रहेगा, मैं लगातार मेहनत करूंगा, वो हो के रहता है। लेकिन रातों रात का सोचेंगे तो रातों रात ये संभव नहीं है। कभी कभी किसी किसी के साथ चमत्कार हो जाता है, लाखों में करोड़ों में दस पंद्रह लोगों के साथ चमत्कार हो जाता है। लोग उसी के पीछे भागते रहते हैं कि यार वो लोग तो शॉर्टकट से पैसा कमा लिया, मैं भी वही करूंगा, और उसी चक्कर में क्या होता है कि वो अपने जीवन को बर्बाद कर लेते हैं। और आपको एक चीज और बता दूं, शॉर्टकट में जिसको पैसा आता है, जिसको भी शॉर्टकट से पैसा आता है, उसका जिंदगी देखेंगे दो साल तीन साल चार साल बाद वो पैसे खत्म हो जाते हैं, क्योंकि उसके पास ना कोई स्किल रहता है, ना कोई उसको मैनेजमेंट रहता है, पैसे का मैनेजमेंट करने आता है, ना किसी प्रकार का ये आता है कि इस पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करे, कैसे बढ़ाए, और उस पैसे को खर्च कर लेते हैं। एक दिन फिर जहां से स्टार्ट करते हैं वहीं पे चले आते हैं। आपको बता दूं, आपने देखा होगा कि कई साल पहले की बात है, सुशील कुमार नाम का लड़का पांच करोड़ रुपया जीता था, जो बिहार का था। वो पांच करोड़ रुपया कौन बनेगा करोड़पति में जीता था, लेकिन वो जीता था उस समय पांच करोड़ रुपया उसके हाथ में आए होंगे, लेकिन आज के डेट में वो जहां से स्टार्ट किया था वहीं चला गया। आज के डेट में मैं आपको बता दूं, उसका बहुत सारा वीडियो आपने देखा होगा, आज वो दूध बेच रहा है, खेती कर रहा है। मतलब उसने पाँच छः सालों में सारे पैसे को खत्म कर लिया, क्योंकि उसे लगा कि इतने पैसे मेरे पास आ गए कि ये पैसा खत्म ही नहीं होगा, क्योंकि अचानक से उसके पास पैसे आए। ऐसे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो लॉटरी में जीत लेते हैं पैसा, गेम में जीत लेते हैं पैसा, एक करोड़ पचास लाख दस लाख बीस लाख ऐसे जीत लेते हैं, और उसको लगता है कि हो गया मेरा लाइफ का ये सबसे बड़ा अचीवमेंट है, और उस दिन से वो अयाशी करना शुरू कर देते हैं, बैठ कर खाना शुरू कर देते हैं, अपना एसेट नहीं बढ़ाते हैं, मतलब संपत्ति नहीं बढ़ाते हैं, वो लेबिलिटी बढ़ा लेते हैं, कार ले लेते हैं और महंगी महंगी मोबाइल ले लेते हैं, महंगी महंगी खर्चा बढ़ा लेते हैं सब कुछ, और वो खत्म हो जाता है। लेकिन जो मेहनत से कमाता है, लॉन्ग टर्म में कमाता है, वो बहुत ज़्यादा पैसा कमाता भी है और खर्च भी उसका कम रहता है, क्योंकि लाइफ स्टाइल उसका बदलता नहीं है, क्योंकि वो नीचे से ऊपर गया, धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप तीन चार कामों को पार करके धीरे धीरे ऊपर गया है। खर्च करने की क्षमता वही रहता है, धीरे धीरे खर्च बढ़ाता है, जैसे जैसे इनकम बढ़ता है वैसे वैसे खर्च बढ़ाता है, लेकिन एक लिमिट में रहता है कि मुझे यहीं तक खर्च करना है, बाकी पैसे को मुझे सेविंग करना है या फिर इन्वेस्टमेंट करना है। तो आपको बता दूं कि आप अगर 20 साल के हैं, 25 साल के हैं, 30 साल के, 35 साल के भी है, तो मैं जो बात बता रहा हूं उस पर आप ध्यान रखेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी आपको। हर इंसान सफल हो सकता है, हर इंसान की सफलता निश्चित है, लेकिन उसको step by step, step by step चलेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। कभी भी शॉर्टकट रास्ता में नहीं चले, शॉर्टकट के चक्कर में नहीं चले, क्योंकि जो शॉर्टकट रास्ता होता है वो जल्दी ख़त्म भी हो जाता है, क्योंकि जो लंबा रास्ता होता है वो बहुत लंबी दूरी तक सफ़र लोग तय करते हैं। आप कभी किसी के बारे में नहीं सोचे कि कौन क्या सोच रहा है, दिमाग पढ़ने का किसी का कोशिश नहीं करे। दिमाग पढ़ना है तो अपने माँ बाप का दिमाग पढ़े, अपने घर के लोगों का दिमाग पढ़े, आप अपने जो आपकी शादीशुदा है तो वाइफ की दिमाग पढ़े, अपना बच्चेदार है तो बच्चों का दिमाग पढ़े, अपने भाई बहन जिसने आपको सहयोग किया उसका दिमाग पढ़े कि इन लोगों को हमसे क्या उम्मीद है। और आप स्टार्टअप करें, मेहनत करें, तरक्की जरूर आपकी होगी। जिस दिन आप दूसरों का दिमाग पढ़ना छोड़ देंगे उस दिन आपका दिमाग काम करना स्टार्ट कर देगा। आप ग्रामीण एरिया में जाएंगे तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो इसी में उलझ के जीवन खराब कर लेते हैं। आप गांव एरिया में जाइए, ग्रामीण एरिया में हर चौक चौराहे पे आपको मिल जाएंगे लोग जो 10 लोग बैठ के जुआ खेल रहा है, कहीं पे चाय के दुकान पर बैठ के बकवास कर रहा है, इंटरनेशनल लेवल की बातें कर रहा है, खुद का कुछ है नहीं लेकिन बातें इंटरनेशनल लेवल का कर रहा है कि ट्रंप का आज क्या होने वाला है, अमेरिका का सरकार कैसे गिरेगा, भारत पाकिस्तान में युद्ध कब होगा, चाइना भारत पर हमला कब करेगा, पाकिस्तान की आर्थिक स्थिति कैसी है, इस पर बात करेगा। अपनी स्थिति भले ही साल की कितनी भी खराब हो, चाहे घर में खाने के लिए नहीं हो, एक वक्त का खाना खाता है, दूसरा वक्त का खाना कैसे बनेगा वो उसका फिक्र नहीं रहता है, लेकिन ये फिक्र जरूर रहता है कि इंटरनेशनल लेवल पर क्या हो रहा है, नेशनल लेवल पर क्या हो रहा है। वो व्यक्ति यही करते करते पूरे जीवन अपने चौक चौराहे, अपने गांव के गली मोहल्ले घर में कर लेते हैं। आजकल छोटे छोटे मोहल्ले से, गांव से लोग निकल रहे हैं, आज लखपति हो रहे हैं, करोड़पति हो रहे हैं, अरबपति हो रहे हैं, बड़े बड़े शहरों में जाकर। वो कोई ये नहीं है, लोग सोचते चमत्कार हो गया, अरे यहाँ से बाहर गया तो पैसा वाला बन गया। ये चमत्कार नहीं होता। वो घर को त्यागता है, परिवार को त्यागता है, उस समाज को त्यागता है जो समाज उसको ताना मारता है, और अपना जो पढ़ाई किए हुआ होता है या फिर स्किल लिए हुआ होता है, वो सोचता है इस चीज़ का इस्तेमाल करके मैं कुछ करूं, ताकि वही बाद में लोग जब देखते हैं, जब सुनते हैं उसके बारे में कि शहर में जाके वो तो बहुत बड़ा आदमी हो गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया, ये खरीद लिया, वो खरीद लिया, अब तो इतना लेवल पर चला गया कि उसके बाद वक्त ही नहीं हम लोगों के लिए मिलने के लिए, अरे वो तो बड़ा आदमी हो गया, उसकी बुराई भी करना स्टार्ट कर देते हैं। शहरी एरिया में आजकल जो मेट्रो सिटी है बड़े बड़े, यहाँ एक होड़ लगा रहता है कि मैं अगले से आगे कैसे निकलूँ, मेरा पड़ोसी के पास ऑल्टो है तो मेरे पास मैग्नाइट कार कैसे आए, मेरे पास ब्रेजा कार कैसे आए, मेरे पास क्रेटा कार कैसे आए। जिसके पास क्रेटा ब्रेजा मैग्नाइट है वो सोचते हैं कि मेरे पास फॉर्च्यूनर कैसे आए, फॉर्च्यूनर वाले सोचते हैं कि मेरा बीएमडब्ल्यू कैसे आए, सब उससे आगे का सोचते हैं, मतलब कि मुझे ये चीज़ अचीव करना है। एक दूसरे को देखकर तरक्की के लिए मेहनत करते हैं, कंपटीशन करते हैं। गांव में क्या होता है, आगे बढ़ने के लिए देखना मुझसे आगे चला गया। गांव में ग्रामीण एरिया में अक्सर होता है कि मुझसे आगे चल गया तो इसको अपने लेवल में लाया कैसे जाए, उसको खींचने के लिए, उसको बर्बाद करने के लिए प्रयास करते हैं लोग। लेकिन शहरी एरिया में क्या होता है कि अगर बगल वाला तरक्की कर रहा है, पड़ोसी तरक्की कर रहा है, कोई समाज में तरक्की कर रहा है, कॉलोनी का लोग तरक्की कर रहा है, तो उसको देख के ये सोचते हैं कि मैं उससे आगे निकलूँ कैसे, क्या तिरकम लगाया जाए, क्या मेहनत किया जाए, कौन सा बिजनेस किया जाए, कौन सा इन्वेस्टमेंट किया जाए, कौन सा काम किया जाए, किस तरह से स्किल डेवलप किया जाए कि मैं उससे आगे निकलूं, इस पर लोग काम करते हैं। लेकिन ग्रामीण एरिया में आज भी क्या करते हैं, जो आगे निकल गया उसको खींचने का हो रहा है कि मेरे लेवल में आओ। युवाओं से कहना चाहूँगा, इन सभी चक्कर में मत पड़िए। आपका जो स्किल है, आपका जो मन है, आपका जो सपना है, आपका जो शौक है, उसको कैरियर बनाइए और आगे निकलने का कोशिश कीजिए। आपके गांव में, आपके पंचायत में, आपके ग्रामीण एरिया में अगर कुछ नहीं हो रहा है तो मोह माया में मत पड़े रहिए। आप निकलिए, बड़े मेट्रो सिटी की तरफ निकलिए, बड़े बड़े लोग मिलेंगे, अच्छे अच्छे चीज़ों को आप देखेंगे, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें देखेंगे, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ देखेंगे, बड़ी बड़ी कंपनियाँ देखेंगे। आपके अंदर भी इच्छा जगेगा कि मैं भी, मैं कब अचीव कर सकता हूँ इस चीज़ को, मैं कैसे इसके बराबरी में आ सकता हूँ, ये लोग भी तो जीरो से हीरो बने हैं, इसमें कितना समय लगेगा, इन लोगों ने कहाँ से कहाँ पहुँचा है, तो आप भी यहीं से स्टार्ट करके वहाँ पहुँचने का कोशिश करेंगे। लेकिन कि कौन क्या सोच रहा है, कौन क्या कह रहा है, मैं क्या करूं, ये करूंगा तो क्या करेगा, कहेगा, ये करूंगा तो क्या कहेगा, फिर तो आप ऐसे ही देखते रहिए। आजकल सोशल मीडिया का जमाना है, बस रील्स स्क्रॉल करते रहिए, दूसरे की तरक्की देखते रहिए, दूसरा का डेवलपमेंट देखते रहिए, दूसरे के बारे में सोचते रहिए, दूसरा का ब्लॉग देखते रहिए कि कौन कार खरीद रहा है, कौन बंगला खरीद रहा है, ये सब तो लोग कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। दूसरा की ज़िंदगी देख रहे हैं, दूसरे की ज़िंदगी में झाँक रहे हैं, करते रहिए। ऐसे ही पहले थोड़ा मुश्किल भी होता था, अब तो आसानी से आपकी ज़िंदगी कट जाएगी खाते पीते और रील देखते हुए। एक बार रील में घुस गए तो पूरे दिन सात घंटा, आठ घंटा, दस घंटा लोग रील देखते ही रह जाते हैं। दिन काटना बहुत आसान हो गया हुआ है, लेकिन ज़िंदगी काटना बड़ा मुश्किल है भाई साहब आज के डेट में। इसीलिए आपको इस चीज़ पर ध्यान देना होगा। आप दूसरों का ज़िंदगी मत देखिए, खुद के ज़िंदगी देखिए, खुद के माँ बाप का ज़िंदगी देखिए, उनके सपनों को पूरा करने का प्रयास करिए। बस लास्ट में एक चीज़ और कहूँगा, फिर से रिपीट कर रहा हूँ उसी बात को कि लाइफ का आप कैलकुलेशन जरूर करके चलेंगे, गारंटी है आप कुछ ना कुछ कर पाएंगे, कुछ ना कुछ अचीव कर पाएंगे जीवन में, क्योंकि लाइफ कोई दो सौ बरस, चार सौ बरस, पाँच सौ बरस का नहीं है। अन्यथा आप इस उम्र में चले जाएंगे कि उस उम्र में चाह के भी कुछ नहीं कर पाएंगे आप। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल घंटी है उसको भी दबा लीजिएगा। लेकिन पुराने सब्सक्राइबर हैं तो इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद देता हूँ, आभारी हूँ आपका। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।